दिन्वर काम करके जब भी माइन फ्रेश करने के लिए फोन उठाओ तो सोशल मेडिया उपन करो तो ये सौंग पीछा नहीं चोड़ता फिर कुछ टेम के बाद टेक्निकल गुरुजी कुछ न कोई शुरू करते ही रहते हैं कभी कभी तो क्यारी मिनाटी की रील सामने आ जाती है तो मम्मी की चपल भी साथ ले आती है समझ रहो नाप समझ रहो तो जली आज हम आपको बताने वाले हैं उन फेमस यूटूपर्स के बारे में जिनकी मीवस दुनिया भर में चागी है जिसमें आज हम बात करने वाले हैं क्यारी मिनाटी से लेकर हर्ष बैनिवाल ककी और लौट पुनीट से लेकर टेक्निकल गुरूची की तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं फाक्ट्स लैबोट्री फाक्ट्स के दुनिया में आप सबका स्वागत है नमबर एक आई हाई ओए होए बंदू बंदी ओए होए होए बंदू बंदी आजकर ये गाना सोशिल میडिया पर जम कर टेहल का मचा रहा है हर कुव इस पर जम कर जूमरा है और इंस्टेग्राम पर तो इस गाने से बने रींस की बार से आगी है और साथ ही इस गाने के जम कर मीन्स भी बन रहे है बदो बदी बदो बदी बदो बदी बदो बदी आए हाए होए होए और जम कर मज़े किये जा रहे हैं तो वहें लोगों के कानों में से खून भी आ रहा है मस्ती के लिए लोगो हुक स्टेप पर डांस कर रहे हैं आपको बता दें कि ये गाना चाहत फते अली खान ने गाया है जो मूल रूप से पाकिस्तान की रहने वाले है चाहत फते अली खान का असली नाम है काशिव राना दोस्तों आप यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि एपरेल में आए इस गाने के यूटुब पर ग्यारा मिलियन से जादा इस गाने को लोग यूटुब पर देख चुके हैं और वहीं दो लाग से जादा लोग इस गाने को लाइक कर चुके हैं आए हाए ओए हूए इंस्ट्रग्राम पर उंगलिया घिस्ते घिस्ते कभी भी ओडियो आपके कान से टखरा सकता है सामने दिखेगी एक महिला जो लटो पीला कलर के ड्रेस दिखा रहे हैं या कोई अन्ने सेलिबिटी जो कहें हुए शब्दों पर होड चला रहे हैं जिया दोस्तों अगर आपने भी बीते कुछ तिनों में येलो कलर की कोई ड्रिस ली है कोई शिर्ट ली है या आप शॉपिंग में गए है तो आपने ये दायलोग जरूर मारा होगा दोस्तों कि आप जाते हैं कि चस्मीन कौर की महिला एक बूटीक चलाती है और उनका ड्रस दिखाने का स्टाइल तुरा सा हटके है जैसे कि जैसे मैं पताती हमको वैसे बनाते हैं इसके बाद उनका ये लड़ पेला कलर तो ब्यूटीफूल सो एलिगेंट जस लुकिंग लाइक वाव एंड बाउस कलर वाले डायलोग इतने जादा फेमस होगे कि इनकी उपर बन गई मीम और हमारी जस्मीन कौर बन गई मीम्स की क्वीं दोस्तों कि आप जानते हैं कि लड़ू पीला कलर वाले मीम पर तो देप ब्यूटीफूल सो एलिगेंट जस लुकिंग लाइक वाव जस लुकिंग लाइक वाव नमर तीन शुष्टम अरे एल्विच भाई क्या ये कोई बोल सकता है क्या एल्विच भाई जी हाँ दोस्तों शुष्टम ना की सिस्टम बेशक बिग बिग बोस ओटी ट्री शुरू हो गया है लेकिन अभी तक को ऊटी टी टू का चादू किसी के सर से कायब नहीं हुआ है जी यहां बिग बोस ओटी टू के अंदर अल्विच यादम ने ये जो यूज करया था शुष्टम है अपना इसके बाद से तो इसका मीम इतना जादा पेमस हुआ है कि छोड़ा नमबर चाइड कैरिमिनाटी की मीमस कैसा लगेगा जब आपको कोई कश्मीर की गली मूवी बोल कर देपकलाल की वीडियो दिखा दे कै seminar को कुई क्यूप क्यूप की लिए क्यारे मिनाटी की मीमठ रहुम्र के लोगो को कापी जादा पसंद आती है दोस्तू क्या आप चान कि का इसलिय नाम क्या है क्या अबनात्य के अपने पाइली वीडियो स्पर साल को ड्राली थे और उनके चैनल का नशी से निकाल लेती थे सब्सक्राइबर के मामले में तो कैरी मिनाटी इंडियन यूट्यूबर्स में सबसे ज्यादा आगे हैं लेकिन जिस मीम के लिए वो सबसे लागा फेमस है कि आप जानते हैं कि वो कौन से हैं जिन्नों ने उन्हें यहां तक पहुंचा दिया है दोस्तों उस वीडियो का नाम है टिक टॉक वर्सस यूट्यूब जिसके बाद क्या देमिनाटी पूरी तरीके से लाइम लाइट में आए थे दोस्तों हर्श बैनिवाल का नाम आपको कुछ समझना ऐसा कैसे हो सकता है । समझना आप जोंते हैं कि हर्श बैनिवाल की एक वीडियो जो चौर सार पहले आई थी उसमें से यह है एक मीम है जो कि सब को बहुत पसंद आता है और अगर बात डबल मीनिंग की करें तो यहां पर यह मीम हर जगा चिपका दी जाती है कैसे समझ रहो आप दोस्तों ऐसे तो हर्ष मेनिवाल के आक्टिंग बाग कमाल है हमने उनके यू पहले उन्हें करण जोहर की फिल्म स्टूर आप दी यार्टू में भी देखा जा चुका है तो समझ रहो आप नमबर छे थारा भाई जोगिंदर यह मीम्स तो आजकल बड़ी जादा चल रही है मीम्स लड़के न अपना रुत्मा दिखाने के लिए इस मीम को खूब शेयर करते हैं आपको बता दें कि जोगिंदर इतना पॉपलर कैसे हुआ तो चलिए बताते हैं दोस्तों क्या आप जाते हैं कि थारा भाई जोगिंदर बड़े बड़े यूट्यूपर से रोस्ट हुआ उसके बाद वो फेमस हुआ कहने को मतलब है कि थारा भाई जो गिंदर बहुत रोस्ट हुआ और जितना वो रोस्ट हुआ उतरा ही उसके वीडियोज को देखा गया वे उसाते गए और वो फेमस होता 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 रोडिस में चला गया मतलब ही कहना गलत नहीं होगा कि गाली के साथ साथ पैसो की भी बरसात होती है जैसे थारा भाई जो गिंदर रोस्ट हुआ और उसके मार वेमस हुआ नमबर साथ लोड कुनीद मीम्स की बात हूँ और लोड कुनीद का नाम ना ऐसा कैसे हो सकता है यार मैं इतना संजर क्यों हूँ गंदे पाने में लेटना और वो उनकी जबरदसी हसी या मौत का जूटा नाटिक दिखाना इसमें तो भाई साथ लोड कुनीद सबसे ज़ादा आगी है और मीम्स में इतना बड़ा हिस्सा तो लोड कुनीद का ही है जब वो एक के मादे जबरदस मीम्स बनाते चले जाते हैं और इसलिए लोग उन्हें लोड के नाम से भी यानि के लोड पुनीद के नाम से भी जानने लगे हैं यह अपनी मीम्स को लेकर इतने जादा फेमस हुए कि बिग बुल्स ओड़िटी टू में भी पहुँचके इनकी मीम्स सबसे अलग और अंटर्टेर्निक तो थी नमबर आट चलिए शुरू करते हैं अरे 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 आप टेक्निकल गुरुची के चैनल पर नहीं आए आए आप फैंक्स लेबूटरी के चैनल पर ही हैं लेकिन आज हम बात करने वाले हैं टेक्निकल गुरुची की जिनका यह मीम्स चलिए शुरू करते हैं काफी जाद आप फेमस हैं दोस्तों टेक्निकल गुरुजी को कौन नहीं जानता जिनका ये इंट्रो नहां नजारे कितने content creators के लिए template की तरह इस्तमाल होता है टेक्निकल गुरुजी का इसली नाम है God of Chaudhary जिनका दुबई में बिजनस है और इसके साहसर उनका YouTube चानल भी है और इस YouTube चानल पर वो unboxing करते हैं टेक्निकल गाचिट्स की यानि की mobile phones, camera, laptop और mics ना जाने क्या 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 और उनके बात किनने का style इतना साथा famous है ना कि उनके ये memes तो जम कर इस्तमाल के जाती है चलिए शिरू करते हैं अगर आपका जगड़ा हो गया है तो आपकी मदद करेंगे हिंदुस्तानी भाव कैसे रुको जरा सबर करो रुको जरा सबर करो नमबर नौपन है हिंदुस्तानी भाव यानि की रुको जरा सबर करो memes जी यहां हिंदुस्तानी भाव के मीम्स जगड के हर्मूट और स्टाइल के लिए बेस्ट है। हिंदुस्तानी भाव का असलिए नाम है विकास फाटक। विकास की जुबान शेहर जिसी मीठी है। है ना। मसाख करें। उनकी बात करने का तर्मा थोड़ा सा हटक यानि कि उनके जुबान थोड़ी जी ची पूपुलर हुए हmore इतने पॉपुलर हुए कि इस बिच्च बोज एंड़्ोस थोट जाने बढ़ते बढ़ते भी मम्मे को कह देता है लोगो जरा सबर करो सो दोस्तों ये थी वो यूट्यूबर्स जिनोंने दूसर को किया रोस तो बन गए फेम का हिस्सा या यू कह लिजी खुद हुए रोस तो आ गया पैसा ही पैसा आप इन में से कौन से यूट्यूबर की मीम सबसे जादा अपने दोस्तों को शेयर करते हैं आपने कमेंट करके जरूर बताएं तो वहीं अपने के लिए सिर्फ इतना ही फैक्स के दोई हमें डूब जाने के लिए आप सबका धन्यवाद